गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में मैंने आपको टाइप्स ऑफ लाइंस के अंदर सिक्स टाइप्स की लाइंस पढ़ाई थी। आज के इस वीडियो में उसके आगे की जो लाइंस बची थी वो मैं आपको पढ़ाऊंगी। आगे की जो लाइंस हैं वो आपकी है, सबसे पहले आपकी आती है जिग जैग लाइन या लॉन्ग ब्रेक लाइन। इस दो नाम होते हैं इसके, या तो हम इसको जिग जैग लाइन भी कह सकते हैं या इसको हम लॉन्ग ब्रेक लाइन भी कह सकते हैं। जिग जैग लाइन या लॉन्ग ब्रेक लाइन इस प्रकार की होती है दिखने में डिज़ाइन इसकी, देखिए आप। और ये एग्ज़ाम के अंदर केवल ड्रॉ करने के लिए आती है आपकी, ठीक है। किसी भी बड़े बहुत लंबे ऑब्जेक्ट को अगर आपको शॉर्ट छोटा करके दिखाना है, दर्शाना है किसी भी ड्राइंग के ऊपर, तो आप इस लाइन का उपयोग करते हैं। इसको बोलते हैं जिगजैग लाइन या long break line. Next line है आपकी शॉर्ट ब्रेक लाइन। इसको हम कर्व्ड लाइन भी कहते हैं। Short break line curved line भी कहलाती है और इसकी आकृति वक्राकार होती है। देख लीजिए आप, इस तरह की आकृति ये शॉर्ट ब्रेक लाइन है। छोटे ऑब्जेक्ट्स को ड्राइंग के ऊपर शो करने के लिए शॉर्ट ब्रेक लाइन का उपयोग किया जाता है। ये केवल ड्रॉ करने के लिए ही आपके एग्जाम्स में आती है। आईटीआई के एग्जाम ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है कि इनका शेप कैसा होता है आपको ध्यान होना चाहिए और कैसे इनको ड्रॉ करते हैं ये आपको आना चाहिए बस। नेक्स्ट है आपका एरो। एरो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए एरो। तो ये एरो का रेशो दे रखा है मैंने थ्री इस टू वन, तीन अनुपात एक इसका रेशो होता है। एरो आपके इसी अनुपात में बनने चाहिए और एरो आपके दिखने में इस तरह से होने चाहिए जो तीर की तरह निशान इनका होना चाहिए। नेक्स्ट आपका डीटो लाइन। डीटो लाइन होती है लगातार गहरी डबल डैश रेखा, इसे हम डीटो लाइन कहते हैं। इसके बीच में जिस प्रकार से आप सेंटर लाइन खींचते हैं उसी प्रकार से सेंटर लाइन की तरह ही बनती है ये, और इसके बीच में डबल डैश तीन एम एम तीन एम एम के डैश लगते हैं। ये है आपकी डीटो लाइन। तो एग्जाम के अंदर आपको केवल नाम देते हैं कि आप इस लाइन को ड्रॉ करके दिखाइए, नाम के आधार पर ही आपको लाइन ड्रॉ करनी पड़ती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much. इस वीडियो को ध्यान, ध्यान से देखें और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।